जब प्लेन ऐसे धीरे धीरे चलता होता है ना, और फिर जब अचानक से स्पीड पकड़कर टेक ऑफ करने का टाइम आता है तो मतलब ना यही देखती रहती हूँ मैं खिड़की से कि अब टायर ऊपर हो गए हैं ज़मीन से या नहीं। आप लोग भी जब भी प्लेन में बैठता होगा तो ऐसा ज़रूर वेट करता होगा ना। और हमेशा मैं टिकट काउंटर पे जाके यही बोलती हूँ कि मुझे विंडो सीट चाहिए। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे हैं, अपना और अपनों का बहुत अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे। vlogabroad चैनल पर मैं अंशुल आप सभी का स्वागत करती हूँ। ये उस दिन का व्लॉग है जिस दिन हम निकल गए थे। रायपुर से हमने फ़्लाइट ली थी मुंबई की और मुंबई से हम आए थे UAE. तो ये प्लेन में ऊपर से व्यू है, लैंडस्केप नीचे, आ, मतलब ना नीचे ऐसे देखकर लग नहीं रहा था कि कोहरा है, पर जब हम ऊपर प्लेन में फ्लाई कर रहे थे तो नीचे ऐसे क्लियरिटी नहीं थी, कोहरा भी था और ऑब्वियसली विंडो पेन भी उतने क्लियर नहीं होते हैं, उस वजह से ऐसे दिख रहा था। और ये करीब करीब हम मुंबई के आसपास पहुंच गए हैं। तो देखिए कितने बड़े बड़े पहाड़ हैं और इतना खूबसूरत लग रहा था ना ये देखकर, मतलब ऐसे फील ही नहीं हो रहा था कि इसके बाद एक महानगर आ जाएगा जो कि मुंबई है। ऐसे बड़े बड़े पहाड़ और बीच में ऐसे हरियाली, बहुत ही खूबसूरत लग रहा था। मैं मुझे पहले लगा कि शायद ये महाबलेश्वर उस साइड का एरिया होगा, मुझे तो इतना आइडिया नहीं है फ्लाई मतलब किस कौन सा एरिया होगा, पर मैंने ऐसा अनुमान लगाया कि शायद ये वो एरिया हो सकता है। और बस आप देखिएगा ये पहाड़ियाँ जैसे ही ख़त्म होंगी उधर से समंदर दिखने लगेगा और फिर मुंबई। और इस बार मैं Mumbai airport first time आई थी। मैं ना इंस्टाग्राम पे और ऐसे ही देखती रहती थी कि कितने सेलिब्रिटीज़ आते हैं, Mumbai Airport कैसा दिखता है, पर इस बार जब मैंने देखा तो रियली मुझे तो लगता है इंडिया का सबसे खूबसूरत Airport Mumbai Airport ही होगा। और ये अब हम मुंबई के ऊपर ही फ्लाई कर रहे हैं। देखिए कितनी घनी आबादी है ना। और मैंने एक चीज़ देखी, आ, पता नहीं विंडो से शो हो पाएगा या नहीं, एक साइड पूरी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स है और एक साइड बीच में पूरी झुग्गी झोपड़ियाँ, वो बोलते हैं ना धारावी, दुनिया का सबसे बड़ा स्लम, वो बिल्कुल मतलब एयर से नज़र आता है वो। तो बस फिर हम Mumbai Airport पे लैंड किए थे और वहाँ पे इतना अच्छा Airport था, वो आप लोगों को आगे वीडियो में देखने को मिलेगा। और अगर आप इस चैनल पर नए हो, अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियोस पसंद आते तो फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा और वीडियो एंड तक भी देखिएगा।
ये देखिए, जो मैं स्लम एरिया की बात कर रही थी ना, वो इसी एरिया की बात कर रही थी मैं। मैं मुंबई पहले भी बहुत बार आई हूँ, पर ज़्यादातर हम ट्रेन से ही आए हैं, तो मैंने कभी एरियल व्यू मुंबई का देखा ही नहीं था। और अब देखकर लगता है कि कितनी छोटी-छोटी जगहों पर कितने लोग रहते हैं, कितनी घनी आबादी वाला शहर है मुंबई। और सच में मैं ऐसे सोचती थी कि मुंबई में कितनी ज़्यादा भीड़ है। यहाँ देखिए, आपको कोई स्पेस खाली दिख भी रहा है, बहुत ही कम। तो इससे समझ में आता है कि हमारे महानगरों की आबादी कितनी ज़्यादा है। और बस फिर Mumbai Airport आ गया था और फिर हमने यहाँ पे ऑफ कोर्स प्लेन में आए हैं तो लैंड तो करना ही था, तो यहाँ पे हमने लैंड किया। और उसके बाद ये देखिए, ऐसे बोलते ना कि सामान कैसे फेंक फेंक कर निकालते हैं ट्रॉली से, तो मैंने तो देखा तो उन लोग ऐसे फेंक तो नहीं रहे थे बिल्कुल भी, बट हाँ आ, थोड़ा बहुत हमारा जो सामान है आ, मतलब थोड़ा गलत तरीके मैन हैंडल थोड़ा बहुत करते, पर जितना वीडियोस में देखते थे हम उतना मैन हैंडल तो नहीं करते हैं। ये डिपार्ट ये अराइवल्स वाला एरिया डोमेस्टिक, तो ये भी एरिया बहुत खूबसूरत था। पर मैं सोच रही थी कि Mumbai Airport तो अलग दिखाते हैं, ये ऐसा क्यों दिख रहा है। जो लोग भी इंस्टाग्राम पे या न्यूज़ पे Mumbai Airport सेलिब्रिटीज़ को जाते हुए देखते होंगे उन लोग को याद ही होगा। तो यहाँ से हमने सामान कलेक्ट किया और फिर यहाँ बैठकर हमने नाश्ता ब्रंच किया बोल सकते हैं, क्योंकि हम लोग कुछ भी खाकर नहीं निकले थे घर से। ये हमारा सामान रखा हुआ है। हमें जो चेक इन बैगेज था वो डायरेक्ट हमको UAE में मिला, हैंड बैगेज हमने ट्रॉली पे रखा हुआ था। फिर ये एरिया देखकर भी बहुत अच्छा लग रहा था, बहुत खूबसूरत है। और फिर ये एरिया मेन है जहाँ से सारे सेलिब्रिटीज़ या मेन हमको दिखता है Mumbai Airport. तो यहाँ हम आए, तब मुझे तब मैंने विक्की को बोला भी, ओ वाह कितना खूबसूरत है ये एरिया Airport का। ये डिपार्चर्स है, आई थिंक इंटरनेशनल डिपार्चर है, मैं श्योर नहीं हूँ, शायद डोमेस्टिक डिपार्चर भी यहाँ से होता होगा। तो जो इन Mumbai Airport से रेगुलर travel करते हैं वो मुझे बताइएगा कि डोमेस्टिक और इंटरनेशनल अराइवल सेम है या अलग-अलग। यहाँ हम आए और ना एकदम सच बोले तो सेलिब्रिटी वाली फीलिंग आ रही थी, क्योंकि जिस जगह से सारे सेलिब्रिटीज़ जाते हैं वह उसी जगहों से हम भी जा रहे थे और बहुत अच्छा लग रहा था। सबसे मेन इतनी साफ़ सफाई और इतना मतलब सूदिंग एनवायरनमेंट था, ऐसे कोई बहुत ज़्यादा भाग दौड़ नहीं हो रही थी यहाँ पे। और बहुत ही बड़ा Airport था और रश भी उतना ही ज़्यादा था, फिर भी बैठने के लिए भी प्रॉपर स्पेस था। जो वॉशरूम्स वगैरह थे वो भी बहुत क्लीन थे। ऑफ कोर्स Mumbai Airport था, कई बार मैंने देखा है वॉशरूम्स वगैरह Airport के भी लोग इतनी गंदी कर देते हैं। और फिर जब अंदर हम गए ना, जहाँ से हमारे को फ़्लाइट लेनी थी, देखिए कितना वॉल्स पे जो डेकोरेशन थी ना, ये बहुत पुराने ज़माने के दरवाजे हैं, कितने खूबसूरत है ना।
मतलब ये सारी चीज़ें देखकर इतनी खुशी हो रही थी। और वहाँ पे एक फॉरेनर भी हम लोग को मिली, वो भी वेट कर रही थी फ़्लाइट का, तो वो हर चीज़ की फ़ोटो क्लिक कर रही थी और फिर हमारे पास आके बोली Mumbai Airport जो है मैंने आज तक का सबसे खूबसूरत Airport जो मुझे लगा है वो मुंबई है और मैं दोबारा बहुत जल्द आना चाहती हूँ यहाँ पर। और ये साइड में रेस्टोरेंट था, ये भी एकदम पुरानी थीम पे बना हुआ था। यहाँ से विक्की मेरे को बोलते थोड़ा जल्दी चलो, पर इतना खूबसूरत व्यू था ना ऐसे जल्दी जाने की कितनी क्रिएटिविटी है ना, एक Airport को सजाने के लिए भी क्या एंटीक तरीका उन्होंने ढूंढा। और ये देखिए यहाँ पे ये अपसाइड डाउन लोटस टाइप के लैम्प्स थे, तो इसमें भी इतनी क्रिएटिविटी थी। कोई पूरा खिला हुआ लोटस है, कोई कली की तरह छोटा है और कोई अध खिला लोटस है। देखकर दिल खुश हो जा रहा था। और ये एक स्टैचू है, इसकी भी फ़ोटो वो फॉरेनर भी ले रही थी और बहुत अच्छा था वो स्टैचू, वुड का बना हुआ था। और बस फिर हमारी फ़्लाइट आ गई थी, हम फ़्लाइट आ गई थी से मतलब है हमारा भी टाइम हो गया था, हम अनाउंसमेंट हो गई थी तो हम भी फ़्लाइट में आ, सवार हो गए थे। और हमने मैकडोनल्ड्स पैक करा लिया था सैंडविच लाइक मील, तो वो हमने जैसे ही हम प्लेन में बैठे हमने सबसे पहले हमारा डिनर किया और फिर लाइक लगभग सो ही गए थे। और करीब तीन घंटे का ये फ़्लाइट था और हम लोगों को पता ही नहीं चला। ऐसे लग रहा था कि जैसे बैठे डिन सेटल हुए, डिनर किया और आँख खोली तो सीधा UAE में। तो ये मतलब जैसे हम बैठे तो ये फ़्लाइट मतलब जब टेक ऑफ के लिए आगे बढ़ रही थी तो वो वाला व्यू है। और फिर आ, मतलब टेक ऑफ होने के बाद फिर हम लोगों ने अपना डिनर लिया था। और फिर मतलब हम दिन भर में इतना थक गए थे कि हम सो गए थे और आँखें खुली तो सीधा UAE. और ये नाइट व्यू है मुंबई का, एरियल नाइट व्यू, कितना खूबसूरत है ना।
में।
और ये जो आपको पूरा डार्कनेस दिख रहा है, आई थिंक वहाँ पे समंदर ही होगा, क्योंकि मुंबई तीन तरफ से बोलते हैं ना समंदर से घिरा हुआ है, तो ये जो फुल डार्कनेस है ये समंदर ही होगी। बस फिर हम सो गए थे और जैसे ही आंखें खुली हम पहुंच गए हैं UAE. ये है ras al khaimah. हमारी फ़्लाइट मुंबई से ras al khaimah के लिए थी, तो हम ras al khaimah के ऊपर फ्लाई कर रहे हैं अभी। और मतलब ऐसे लगा कि जैसे कोई टाइम स्पैन पे हम travel कर रहे हैं, टाइम travel कर रहे हैं। अभी मुंबई में थे आँख बंद करने के पहले, और आँख खुली तो ras al khaimah में। यहाँ का Airport काफ़ी छोटा है, बट आई थिंक प्रमोट किया जा रहा है ये Airport, तो बहुत जल्दी ये भी बहुत बड़ा Airport हो जाएगा। बस फिर हम निकले और हमारा सामान भी आ गया था ये कन्वेयर बेल्ट पे। और क्योंकि मैंने बताया इतना बड़ा Airport नहीं है, तो वहाँ पे एक बंदा था जो सामान बाहर निकाल निकाल कर रख रहा था। पर अच्छा लगा इस बार का travel, बहुत अच्छा रहा, बहुत सारी यादें साथ है, बहुत सारा एंजॉयमेंट साथ है और बहुत सारी ब्लेसिंग साथ है, क्योंकि इस बार हमने बहुत ज़्यादा धर्म स्थलों की भी गए थे घूमने के लिए। और फिर भैया हम लोगों को लेने आए थे, तो वो हम लोगों को लेकर जा रहे हैं। सबसे मेन भैया को हम लोगों ने बोला कि आप हमको घर ही छोड़ दीजिए, तो बोलते नहीं नहीं ऐसे कैसे, खाना खाओ, चाय वाय पियो, फिर जाना घर। तो हम लोगों ने खाना के लिए तो मना कर दिया था उनको, पर फिर भी भैया घर लेकर गए। भाभी को पहले ही बोलते थे चाय बना के रख लो, तो फिर हम लोग भैया के घर गए, चाय वगैरह पिए और फिर अपने घर पहुँचे। इतना कौन करता है किसी के लिए, पर भगवान की कृपा जिन लोगों पे होती है ना, उन लोगों के लिए भगवान ब्लेसिंग्स के रूप में कुछ फ्रेंड्स ऐसे भेज ही देता है अर्थ पे।
अभी बज रहे हैं रात के बारह बज के पचास मिनट Dubai स्टैंडर्ड टाइम, और हम आ चुके हैं अपने घर और बैकग्राउंड में आप सारा लगेज देख रहे हैं। तो आज का व्लॉग मेरा लाइक रायपुर से लेकर Dubai पहुंच Sharjah पहुंचने तक का व्लॉग मैं यहीं एंड करती हूँ। Sharjah में क्या-क्या लेकर आई हूँ, मेरी मम्मी ने मेरे साथ क्या-क्या पैक करके दिया है, यह आपको नेक्स्ट वीडियो में देखने को मिलेगा। तो मैं आशा करती हूँ कि मेरा आज का वीडियो भी आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलती हूँ आप सभी से अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep shining and keep smiling. मासलामा।